इसका रिक्रम के पुन्यार्जग हैं परी राम शाम बनाओ कि एक बार आओ गुरुदे दर्श दिखलाओ गुरुदे मीरा ने भक्ती में अपनी शाम को ध्याया था भक्ती में भी शबरी ने श्री राम को पाया था कौन सी बाती करूं मैं गुरुजी तुम मेरे घर आओ मैं ही मीरा मैं ही शबरी राम शाम बन आओ की एक बार आओ गुरुदेव दरश दिकलाओ गुरुदेव मैंने गुरुवर तुमसे मन की बाच पाई है अपने मन की वे दी पर तेरी जवी बिठाई है भटक जो जाओं गुरू अगर तो थाम मुझे तुम लेना मैंने तुम को अपना माना ध्यान भी मुझे पर देना की एक बार आओ गुरु देव दरश देखलाओ गुरु देव की एक बार आओ गुरु देव दरश देखलाओ गुरु देव करने के लिए स्रीमान नेमी चन जी सुसीला देवी सत्यंद्र जी मोहित सिंपल जैन दुर्ग से पधारे हैं आएं सास्त्र भेंट कर आशिरवात प्राप्त करें निवरा के नवयक मंडल भी यहां पुस्तित हैं उनसे भी नविदन करता हूं स्रीफल भेंट कर आशिरवात प प्राप्त करें चलिए पुछ गुर्देव के पूजन के लिए चलते हैं जो कि सौभा के प्राप दूआ नेवरा नगर को आईए आओ बाबा पाधार ओ बाबा ओ बाबा वी राजो बाबा आचार्य स्री के चर्णों में जुका रहा अपना माथा सुदा कलस चैना गम का वा सुदा कलस जो बिखराते हैं गली गली जो बिखराते हैं गली गली जिनके दरसन को पा करके खिलती मुर जाई हिर्दै कली खिलती मुर जाई हिर्दै कली ओम्प्रिम् आच्छीर बगवन विद्ध्यासगड़ इमाहम निंद्राइए अत्रहत्रहत्रहत्रसृतावनःं अत्रतिस्टिस्थेटैस्थापनम सांसारिक विश्यों में पढ़कर मैंने अपने को भरमाया इस राग देश की वैतरनी से अब तक पार नहीं पाया तब वेत्या सिंदु के जलकर से भवकाल शिदों ने आया हूं आना जाना मिट जाए मेरा यह बंद काट ने आया हूं ओम बरिमाचर भगवन विद्यासागर जी महामुनिंद्राए जन में जरा मिट्टी विनाचनाए जलम निर्वपामिती ख्रोधियनल में जल जलकर अपना सरवश लटाया है निज शांत स्वरूपे न जान सका जीवन भर इसे भुलाया है चंदन समसीतल तापाने अब शरण आपकी आया हूं संसार ताप मिट जाए मेरा चंदन वंदन को लाया ओम बरिमाचर भगवन विद्यासागर महामुनिंद्राए बहुआता आपिनासलाए जड़ को ना मैंने जड़ समझा नहीं अक्षेनी धिकों पहचाना अपने तो के वल सपने थे ब्रहमे और जगत का भटकान चरणों में अर्पत अक्षत है अक्षेपत मुझे को मिल जावे तव ज्यान यरुण की किर्णों से यहरते कमल भी खिल जावे ओम रिमाचर भगवन विद्या सागर्जी महा मुनिंद्राय अक्षेपत प्राप्ते अक्ष्लाम निर्वपामेते इन विशे भोग की मदिरा पी मैं बना सदा सीमत वाला त्रिशिना को त्रप्त करे जितनी उतनी बढ़ती एक्षा ज्वाला मैं काम भाव वेत्वन शहेत मन सुमन चड़ाने आया हूं यहां मदन विजेता बन नसके यहां भाव रदय में लाया हूं ओम बरिमाचार भगवन विद्या सगर मामुन इंद्राय काम बन विद्वन सनाय पुस्पम निर्वपामेते इस छुदा रोग की विथा था भव में कहता आया हूं अति भक्ष या भक्ष बखे फिर भी मन तपते नहीं कर पाया हूं नैवेद समर पित करके मैं त्रशिना की भूक मिटाऊंगा अब और यदिक ना भटक सकू यह अंतर बोध जगाऊंगा मोहांदिकार सी व्याकुल हो निज को नहीं मैंने पहचान मैं राग द्विश में लिपत रहा इस हाथ रहा बस पच्छतान यह दीप समर पित है गुरुवर मेरा तम दूर भगा देना अब ग्यान दीप की बाती से मम अंतर दीप चला देना इन यश्व कर्म ने घेरा है मैंने अब तक यह माना था बस पाप कर्म तज पुन्य कर्म को चाह रहा अपना ना था शुब या शुब कर्म सब रिपुदल है मैं इन्हे जलाने आया हूं इसलिए गुरुजी के चरणों में अब धूप चढ़ाने आया हूं भूगो को इतना भोगा की खुद को ही भोग बना डाला सादे और सादक का अंतर मैंने आज मिता डाला मैं चिदानंद में लीन रहूं पूजा का यह फल पाना है पाना था जिसके द्वारा वहमिल बैठा मुझे ठिकाना है जग की वेभव को पाकर मैं निश्दिन कैसा अलमस्त रहा चारोगतियों की ठोकर को खाने में ही अभ्यस्त रहा मैं हूं सतंत ग्याता दृष्टा मेरा परसे क्या नाता है कैसे अनर्ग पद पाजाओं यह भगण भावना भाता है भावों की निर्मल सरिता में अब गाहन करने आया हूं सबका सारा दुख दर्द हरो यह अर्ग भेटने आया हूं हे तपो मूर्थी है आराधक है योगीश्वर है महाशंत है अरुण काम ना देख सके युग युग तक आगामी बसन मुस्का के हाले हाले गुर्वर भक्तों से बोले कि मैं हूं ना क्यु जिन्ता करता है मेरे होते क्यु डरता है अम्रिम आचार भग्वन साक्षात विराद्मन तिनके चरणों मन्वचन काय से अनर्ग वप्ताप्ते पूर्णार्गम नर्वा में ते आए हमारे बीच में रायपूर बड़े मंदिर सभी महिलाएं आएं वहीं खड़े वकर आशिराप्त आप्त करें आए पुझी गुर्देव के चरणों में चलूं आचार भगवन विद्या सागर्दी महा मुनिराज की निर्यापक स्रमान प्रसाथ सागर्दी मुनिराज की चंद प्रप्त सागर्दी मुनिराज की पुझी गुर्देव निरामय सागर्दी मुनिराज की निर्यापक स्रमान प्रसाथ सागर्दी मुनिराज की निव्राग..ciesिजांद नाज भगवान की गुरूणाम गुरु आचार ग्यान सागर्दी महामुनि राज़ की मुखमाटी लठेचवत्ता अचार प्रमेष्टी गुर्देव की پुज निरापक मुनिसी समय सागर जी यहु सागर जी नियम सागर जी सागर जी अवैं सागर जी महाराज की मुनिराज की नमोस्त भगवर नमोस्त भगवर खुराग जानते क्या कहलाती है पस्टियों की खुराग अलग रहती है इंसान की खुराग अलग रहती है पक्षियों की खुराग अलग रहती है पक्षियों की खुराग अलग रहती है जलता है, इंद्यों का पोशन होता है, और यह जतनी भी अपने कार होते हैं, उनको पूर्ण करने के लिए, वो खुराक के माध्यम से, इनर्जी, कैलोरी, जिसको बोलते हैं, उर्जा प्राप्ते होती है, इतो शरीर की बात हुई, अब मन की बात लेते हैं, तो मन की खुराक क क्या है लोग यहां दसन करने आते हैं गुरु जी की दसन करने आते हैं यह आपने दसन कर लिया अब आंगे बढ़ो आप दूसरों को मौका दो तो क्या कहते है भी मन नहीं भरा क्या कहते है आप लोग मन नहीं भरा सभाव एक है क्योंकि मन की खुराग इस पकार की है क्योंकि ग्रब्य छेज़कार भाव के अनुशार ही कर्में फलिबूत होते हैं ग्रब्य अच्छा है और छेटल भी अच्छा है तो देवस्ताज उर्टन्डों में आने पर भी ऐसे भाव हो जाते हैं कि हमाई मन की अभी पूर्टीन मन नहीं भरा है मन की फराग पूरी नहीं हुई है लेकिन आम आदमी की बात कर रहे हैं उनके लिए तो यही कहा जाता है कि अनादिकार से कसाय लगी हुई है पत्ते जीव को लगी हुई है हम आपके आपस की भी चाशा करते हैं इंसान की चाशा करते है क्योंकि उसी के पास मन होता है मन तो पक्षियों पसुमें भी होता है संगी पंचन से भी कहलाते है अच्चुकि मान जाती के अंतरकर समसाब आते हैं इसलों उसी चर्चा कर रहे है तो मन की खुराग क्या है तो मन की खुराग तो एक प्रकार से है तो मान कसाई ही है मान कसाई के द्वारा ही मन की खुराग की पूरती होती है अजि मन की खुराग पूरी नहीं हुई संचाला को महज़ा कोई थोड़ा बोलने समय पर आप तो नहीं मिला और उन्हें तो पूछा ही नहीं अब महराज जी के लिए पुल प्रशा समय नहीं तो उनकों नहीं करें हमको समय कम मिला है अब मन की खुराग के लिए अनिक ढूंग भी रखे जाते है उसकी मन की खुराग पुर दिखने के लिए अब ढूंग ऐसे होते हैं जिसको कि स्वांग करते हैं तुम कौन सा स्वांग रख रही हो तो स्वांग बिसिस प्रकार के अनिक प्रकार के होते रहते हैं तब अब स्वांग रखना चाहेगा जो चमतका करना नहीं जानता है तब भी लोगों को लवाउने के लिए चमतका की प्रक्रिय अपनाना चाहेगा क्यांसे हम चमस्कार के जारा अपनी मन की खुरा की पूर्टी कर ले मैं कोई एसर साली हो नहीं भी है तो भी पोजिंग करने कम नहीं रहेगा जखावे कम नहीं रहेगा प्रसंद में घर में खाने को भलाई ना हो डंग से ना हो लेकिन बुक्राय की कपड़े पहन लेगा चस पैसा नहीं है लोन लड़ लेकर के वह अपनी मन की खुरा की पूर्टी करता है अपने आपको ऐसर साली बताना चाहता है यहां तक कि सुनने में आया है कि जहां कहीं लड़का लड़की देखने के लिए आने जाने वाले जाते ना समाचा मिल जाते हैं तो किराय का समान ले भद्धुका है इसा मन की खुरा की बात होती है धारमक बग्तिमी मन की खुरा क चाहता है अपने आपको धारमका बनाने का पुसकरंचे क्षा प्रेस करता है इसके लिए ध् Western जाते हैं fromiva लड़की आते हैं इस हिसाप से अलब प्रगाड की बात उती रहती है कैंडदे बिं लिए देखा जावे तो एक ही बात सामने आती है कि मैं मान का साय का ही पोशन करने की बात होती है इस स्वांग रशे जाते हैं एक कफाना क्या आगया कि एक भेकारी भीग मांग रहा था तो उसने ब्रक्ति से कहा कि बाओ जी बाओ जी हमको 20 रुपर दे दो किस लिए चाहिए आपको काफी पिऊंगा आज काफी पिने के एक चवरी है ठीक है हमको तुम बताते हो 10 रुप में काफी आती है 10 रुप में एक कबे आती है एलो 10 रुप ले लो इसे काफी पी लेना नहीं 20 रुप चाहिए क्यों चाहिए नहीं मेरी गल्फ्रेंड है न उसको काफी पिलाना है सुनना तुम बेक्षी बता है तुम भेकारी है तुम खुसका ठेकाना है नहीं है और तुन्हे अपनी एक ऐसी गल्फ्रेंड बना के रखी है यह कोई अच्छा माना जाता है तुम क्या उत्तजी पिल्फ्रेंड है नहीं मैंने उसको अपना गल्फ्रेंड नी बनाया है उसने हमको अपना बाइफ्रेंड बनाया है यह इसको स्वांग ढंग बलते हैं न ऐसे अलग स्वांग ऐसे रखे जाते हैं से अपने को अच्छा बताने के लिए उसके लिए साम, दाम, दंड, भी कुछ भी अपनाया जा सकता है कल लोगों ने बताया परणिणाम बगएर आगए आप लोगों के यहाँ पर गए क्योंकि यह प्रजाद तंक्र है अब किसी ने परस्ट ने बताया था कि सभी पार्टिया जो राजने पार्टिया होती न तो वो जब चुनाव में खड़ी होती है तो अपने अपने साब से अपना क्या प्रश्य करती है नहीं अपना घोष्णा पत्र प्रश्य करती है सब घोष्णा में यह तो कहते हैं कि हम ऐसा करेंगे ये करेंगे ये करेंगे ये करेंगे ना उसमें लेख में आया था संपास की लेख में आया था ना चाब कोई भी पार्टी हो अब आचासी से वाद किसी ने कहा था आचासी आप कोई सी पार्टी के हैं रस्ते की बाद है आचाशी ने बहुत अच्छा कहा था हम तो अहिंसा पार्डी के है जिस धर्म में अहिंसा की रस्ठा होती है सत्य का पूर्षण होता है उस पार्डी के हम है लेकिन बरत्मार में तो अहिंसा सत्य अच्वर तो पार्टी अपने गोशन पत्यों जाली करती है, सभी प्रकागर यह सब करती है, कभी भी पार्टी वाले ने यह नहीं कहा कि हम भ्रष्टा चार को कम करेंगे, इस देश के लिए जोंक की तरह है गुन की तरह लगा हुआ है जिसने अन्न से भी समझता है खड़ी कर दी है तो भिश्टा क्यों करता है बक्ति क्यों करता है सिफ प्रदस्थन और मान कसा के पोशनल करता है कि हम उससे स्लिष्ट हो जाएं हमारा उससे और अच्छा हो जाए और अच्छा हो जाए अपनी मान कसा की पोश्टी के लिए इस मन की खुरा कहलाती है जिसका अन्से सब होता है उसके कोई भी भी समझता पड़े उससे चिंता नहीं रहती है अभी दसन करने के लिए आए से कहां के अभी प्रक्ति है ते कोई इस कहां के हाँ हाँ हो खड़ेता है इस पंच्छा लाणाक में अन्से करते हैं याद आगे है अभी ना करते हैं राजयत नाम ना कहा है उमरगा उमरगा याद आगी बात है इसको स्वांग बदे ना अनेकपकार के भीध भीध धन करते हैं इसको कहते हैं स्वांग रचना भागवान की प्रिश्चता होगी उसमें आप सब आपको बताना चाहते हैं कि बास्ता में संस्कार कैसे किये जाते हैं ताकि समझ में आपके आज आए क्योंकि आप लोग धार में महौल है तो यह जरूर है ताकि आपको वह जवाई वह उसदी अंदर चली जावे मौन तो बताना चाहते हैं तो ब셔야 किसे कहते हैं जिसके बाद बौत रुपया होता है आजकर पडिवासा बदल गई है जिसके पास बहुत सारा क्या होता है रुपय होता है वैं बरूपय कहलाता है लेकिन बास्तहों में बहुरूपय दिर्ग अन्य पर स्वान तें तो एक कथानक आग में बहुत दी अच्छा आता है और उसको आपको प्रदसाना दिखने मिलेगा भी, आपने किया भी होगा, एक 32 जान जो अनेक रूप बदलने में माहिर था, अभी नहीं कला भी बड़ी बस्तु होती है, कला की बात कर रहे हैं, एक काका काले कर हुए हैं, अच्छे जासन, सास्तिके और गांधी लाती है, तो सिक्छा की देवी कि उन्हें पुर्ण रूपन किया है, कि उसके धहरे फैंपड़े हैं, मस्तथ उसका ग्यान है, और कला, कला और उनके साथ में कोई उसके दोनों हाथ हैं, कला किसी ऐसा गाड़ गपते रहती है, और पुरसासी प्राप्त की जाती है, संगीत कला है, पेंटिंग कला है, रांगोली कला है, मेंदी कला है, अभिने कला भी कहलाती है, जिसको बहरूपिया कहा जाता है, तो एक ब्रक्ती बड़ा उसमें माहिर था, अनि पर स्वांग रचने में माहिर था, उससे कहा गया, उसी दंग से करता था, उसके लिए अभिने होता जतनी फिल्मी कलाकार होते हैं, वो करना तो करते हैं, कहीं कोई कुली बन जाता है, कभी बुड़ा बन जाता है, बुड़ी बन जाते हैं, कहीं डांको बन जाते हैं, कहीं डांको बन जाते हैं, और कई प्रकार के निरता बगर बन के कला दिखाते हैं, तो उससे खाई तो अप मैंसे दाइंडने लगा, और दाहरते दाहरते वह हैं वहां पर, रिसमुन कै '' इस बहुत अच्छा कल्णा कहा रहे है sì कल्णा तो देखने लाइक है पतना ही चलता कि असली सेर कौन है और यह बैक्टिया की सेर है पतना चलता है, तो उस सेर बन गया चलो तुम राज में चलो भाँ राजा बहुत आपको देखके खुछ जाबेगा राजा ने उसके कहा था कि यह रूप बनाओ सबकर पहले बात हो गई जी तो उसके का राजन हम रूप तो बना लेंगे शेर का लेकिन कुछ गड़बड हो जाबे तो हमको छमा कर देना कुछ पहले बाजाए एडवांस में उसने अपने पास लख लिया था कि कुछ भी घटना गड़ा कुछ आबे तुसके लाब चमा कर देना कुछ डंड़ बगार नहीं मिलना चाहिए हाँ ठीक हम तो हमको पास स्वीकार है साथ स्वीकार है आज कर सब्सक्राइब चुनाओ लड़ गहे अब सच्छों में सेर बन करके उस राजामा आ गया अब सबने जिए कायका सेर है इस गीदड जैसा है जाहरता भी अच्छे ढंक से नहीं है झफट्टा भी नहीं मारता है ऐसा राज को मान उसको चैलेंज कर दिया जो राजा का बीटा था और उसने चैलेंज कर दिया तो सवाब एक है कोई मज़ मक्य के छत्ते मज़ी उंगली करेगा तो उसको तो भोगना ही पड़ेगा अब तुमने उसको छेड दिया तो उससाब से उसको अपने उसमें आ गया उसने जम के जहाड मारी अब किसे को गीज़र कहा दिया जाबे किया से स्विकार करेगा हुए अब जहाड मार करके उसने जहपट्टा मार करके घायल कर दिया किसको राजकुमार को राजकुमार सोचे नहीं सा इसमें से यह तो बहुरूपिया है सेर बन के आया है तयार नहीं सा अब इस डंग से राज कुमार तो होते ही है उसे आगाज को सेहन नहीं कर पाया भिवस हो गया मूर्चा आ गई और जाज़ा चोड़ लगने से उसके प्राण भी निकल गए ऐसा आगब में कतानक आता है अब सब लोग आशें पढ़ गए कि देखो कि एक लोगता राज कुमार पूर इस पूरे राज़ा का स्वामी होने वाल भसम है उसकी ऐसी सीज़ी हो गई है अब क्या करें सब लोगता जिसने सेर बन के आया है इसको डंड दिया जावे फांसे की या जेल की कुछ भी सज़़ जावे लाज़ा पहले बचन बत तो हो गया था कि कुछ भी घटना होगी उसने पहले सबस दिया था लगो को ले रीज़ी सज़ा चले आई प्रान जाए पर बचन न जाई लाज़ कुमार का वां आफसान होने के बाद भी लाज़ा ने उसके लिए जो भरूपिया था उसके लिए छोड़ दिया जो की सेर का रूप बन करके अपना प्रसंद कर रहा था अब इस समय जब राज़ कुमार का अफसान हो गया अब किसी पिताजी का नौजवान ऐसे लड़का चला जाता है कितना दुख होता है हम सब देखते हैं संसार में जब राजा राणा चत्पती हातन के असवार मनना सब को एक दिन अपनी अपनी दलवल देवी देवता मात पिता बरिवार मर्ती बिरिया जीव को कोई नाराखा नार तो कब अपनी सुविजा है कब हमारी दुखा में बन जाए कहनी सकते हैं इसलिए हमेशा गुरुजी कहते हैं कि बारा भारों के चिंतन हमेशा करते रहना चाहिए वो प्रसंग आपके यहां देखने में आएगा कब आता है बारा भावना तब कर लाना तीरा तारीक को पड़ेगा तो अब वै राजकोमार के चले जाने पर राजा बहुत दुखी रह लगा है मन नहीं लगता सब करने लगता अब लोगों नहीं का क्या क्या जाए और जो जो भड़कान बनने वाले होते न भड़का दिया इसने जान बूच करकर किया है महराज जो भरूपिया बना है ना जान बूच से किया है ऐसा है अच्छा है ऐसी बात है तब क्या किया जा भी अब इसको फिर से चैलेंज करो को यह से रूप बंद करके आए फिर से दिखाए तब ही हम मानेंगे अच्छा है और लोग ने सोचा कि चलो अच्छी बात है इसाब से अपना हो भी जाएगा सब विरोधी पार्टी होती है क्योंकि मान कसा है का मन कई खुराक की पूर्टी करनी है और उस खुराक की पूर्जी के अंतरगत फिर उसके काई की समभिया एक काम करो मुनी महराज होते जिगंबा धर्म होता ना तो मुनी महराज बनके बताओ तो हम जानेंगे कि तुम्हारा बहरूपिया बना सही है सोचो कितनी चैनिस की बात है अब प्रैस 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 करना पड़ता है पुरा अभ्यास किया, उसने मुनी माराज बनने का, कैसे किसनों किया जाता है, कैसे खड़ो कर आहा लिया जाता है, किसे नंग से नंग अफसना में सोया जाता है, बैठा जाता है, उसने पुरा अभ्यास रूप में किया, अभ्यास करते करते करते, उसने साफसे वहां से ऐसे ने विजन किया, तो उस जो भरूपिया जो मुनी माराज का भेज़ान कर लिया था, उस ने मारेस प्रवच्चन सुना दिया, संसाथ तो नस्ट्वर है, एस नस्ट्वर है, और से तो रिष्टे सब देखने वाले हैं, भरत्मान में जो राजा है, वुलानी बन जाता है, कभी बेटा पिता बन जाता है ऐसे 18 नाजी की कथा आती है प्रिस्मान योग में पुत्री मा बन जाती है मा पती बन जाता है पती बेटा बन जाता है यह तो इस भव के रस्ते हम को समझ में आ रहे हैं लेकिन बास्तों में अनाजी काल से हम पिता बने माता बने लड़का बने लड और जन्म लिया हो नहींक को प्रयायम को प्राप्त कुए अन्यफरा कर चुका। एसी प्रकार से अकुल बैकुल होता है। इसकी बहुत्य Repli होती है कि आत्में एक तक ही है, बहुत्यश्री वाला आपन सांते रखता है, संत्रपणाव रखता है, ऐसे बारा भानों के चिंदन करते हुए, बेराग भानों करते हैं, ऐसा उपदेश मिला महराजी का उसे राजन के लिए, राजन की आख खुल गए, कि हाँ बास्तों में, मैं गल्ती में था, मुझको अपना सोक, दुख छोड़ करके, अस हम आपसे प्रसंद हो गए हैं हम आपको इनाम में अब इच देना चाहते हैं बहुत रूपिया था इनाम में हम दे देना चाहते हैं अब आप अपना पुनाना पापिस भीष धनक कर लीजिये जो आपने सौंग रचा था भेजबी से रजी उसकों पापिस आजाईए तो उसने क्या कहा उसका नाम तो ब्रम में गुलाल क्यों भाई ऐसे ही है ना उसका नाम ब्रम में गुलाल था बहुरूपिया था उसने कहा इस नाम का क्या काम इस परिग्रफ कराता है मैंने भराई खेल खेल में और अपना प्रस्ट करने के लिए इस भेश को धान किया था अब यह सभी भेश सो बदल सकते हैं अभी हम इस पार्टी में थे हम उस पार्टी में जा सकते हैं उस पार्टी से उस पार्टी में जा सकते हैं हम जल बदल सकते हैं हम भेश तो बदल सकते हैं अब हमने जो भेश धान कर लिया है दिगंबर मुनिका भेश धान कर लिया है बनाए हमने सो सौंग के गुरूप में धान किया था अब भेश अब बदल नहीं सकते हैं जब तक प्राण रहेंगे जब तक आयू रहेगी हम इसी दिगंबर अवस्ता में ही रहेंगे संसाय के सभी पाठक्रम बदल सकते हैं सुना जान से चाह पहली से लिकर के बारमी तब को काले जो सीए हो कुछ भी हो सभी पाठक्रम बदल सकते हैं लेकिन ए मुनि धर्म का पाठक्रम जो होता है आज इवन एक ही पाठक्रम रहता है जिसको 28 मूल बड कहते हैं यह सब बहुत रूपिया ब्रम गुलाल ने खेल खेल में सौन के रूप में भी उसने भेज धान किया लेकिन उस भेज को अब नहीं बदलेंगे राजा ने परिक्रज में छोड़ चका हूँ अब आपके नाम में हमको मौती हीरे कोई भी आप उपहार्ज हैं हमकिसी काम का नहीं हूँ अब मैं तो अपनी आत्म और आत्म रूपी हीरे को ही सई हीरा मेरा ही भामूल है हीरे को परख लिया आचार ग्यान सागा महराजी ने तो हम ऐसे उस आत्म तत्ति रूपी हीरे को ही हम हमारे लिए भामूल भाई मेरा परिक्रह है और कुछ भी मेरा नहीं है ये मेरे पाठ क्रम में 28 मूल उनी मेरे सब कुछ हैं बस मैं इनी को अंगिकार करूंगा अब मैं भेस बदल करके दूसरे भी धन नहीं करूंगा इसलिए कहा जाता है भेस दो बदल नहीं जाता है वै दिगमब मूल अपनी महराज्च का ही होता है तो हम लेकिन किपने भेस बदलती रहते हैं सौंग रच्ती रहते हैं मन की खुराग के लिए सब करते रहते हैं इसलिए मन की खुराग का यह है कि हम कुछी भी करें लेकिन अपने मन को तो साफ सुसरा रखें ताकि हमारा भाह काम अच्छा सर सके महराज जी उसने भी ठग लिया ठगना बुरा है ठगना बुरा है ठगा जाना बुरा नहीं है नुड कर लेना तुमको ठग ले चिंदनी करना चलो भाई उसने जो किया ठीक किया ठगा बस लेही है ना उसका हम तो पहले भ़ामें लिया होगा अब उसने हम से बापस ले लिया ठगना बुरा है किसी को ठगना अच्छा नहीं माना जाता है ये सब कसायों की पोषण होते रहते हैं मन की खुराग कब इस है बनते हैं इसलिए हमको चाहिए कि उसको छोड़ करके प्रभु की भक्ति गुरु के दर्सन जिर्वान की जो है आज्जाय हैं परोब कारें अच्छे कारे हैं हमाई मन की खुराग बने ताके हमारा भी कल्यान हो सके प्रभु आपके हुए पांच कल्यानक एक बेरा मेरी कल्यान करो भजन तो गाएंगे संगीतकार आएंगे प्रभु हुए पांच काचन तेरे पांच हुए कल्यान प्रभु एक बार मेरा कल्यान कर दो तो कल्यान कहने से नहीं होगा, करने से होगा. तो मन की खुराक हम अच्छी वैसे बस्तों में बनाएंगे, हमारा कल्यान सीखर होगा. और आप सबी लोग यहां पर पंच्छे कनग देखने के लिए आए हैं, उनसे हमारी भाहना अब भल्वती बने, लिपंच का लाना के द्रस्टे हमारी बनकी खुराख बनें ऐसी भावना भाना चाहिए बुले आहिंसा पर्मो दर्म की आचार गुरुवर स्री कुंद कुंद भगमान की आचार गुरुवर स्री ज्यान सागर मुनी महराज की प्रात्य काल बाहर जा रही थे बादल दुष्टी में आ गए और सोचा बादल अभी तक दो मेने में काले काले नीले नीले कपोत रंग की थे अब यह शरदु तो है इसमी भी बादल गूमते हैं किन्तु शुक्र लेशा के हैं हमने सुचा बहुत उप्युक्त है यह शुक्र लेशा का अर्थ यह हमारे पास अब कोई भी परिग्रह नहीं कि जो कुछ दीना था दीनी योग की था वद दूनों में वर्षा हो गई मन निर्विकल्प हो गया उसी प्रकार यह जनता को देखकर कि भी ऐसा लवता है सोलें कारिण भावना रत्नत रहे और दसलक्षन धर्म और भी एक साथ करना ना चैतु कर सकते और यह लोग भी उसी प्रकार याथ्रा के लिए निकले हैं शुक्र लेशा को लेकर के जो को भी और बचा हो उसको भी सईस ठिकाने पर लगाने का विचार बनाओ वैसे मैं सूत राटा कि सुभवी दो बार दर्शन दे शुका हूं और वैसे तो यह भूक लगी रहती हमेशे हमेशे कि पर्व को ही पोर मनाया गया है अप अब रंश बाशा में तो यह पर्व इस पर्व का नाम क्या है अच्छा रुजी कहा यह पर्व का आत्र प्रोश्दों भुवास का प्रत्वीक है हमेशा हमेशा संतुष रखा करो सादू संत भी हमेशा हमेशा संत तो भट पानेशू संतुष्ट रहते हैं एक बार स्रावकों के घर में जा करके और जो उन्होंने दिया उसको संतुष के साथ स्विकार कर लिया 24 गंटे के लिए अब भगवान भजन करने के लिए चुट्थी उसी प्रकार स्रावकों का भी है इमाम बगवन के किरपा से हमें महराजूं का योगदान मिला जैसा मिला उसी में संतुष्ट रख करके आगे भी इसी प्रकार के समागम की इच्छा रखते रहो बाकी सब यहीं का यहीं रहने वाला है ले करके क्या आए थे मुठी मान करके आए थे लेकिन जाते समय आपको खाली जाना है इसलिए देदा करके ही छोड़ करके जाओगे तो पक्का वहाँ पर और स्वागत के लिए पहले से देव खड़े हैं समय दिष्टी और सयमी सयमा सयमी इनके लिए पहले से ही स्वागत द्वार तोरन द्वार बंदे वुये है प्रतीक्षा रत है किंटो देवी सुक शांती की इच्छा कभी भी नहीं करना इच्छा करना अपने लिए विशाप है और इच्छा निरोध हमारे लिए परम तब माना गया है अइंसा परमो धर्म की अइंसा परमो धर्म की